नमस्कार, मैं हूं विद्यासागर। स्वागत है आप सभी का TNP News में। गुजरात एटीएस ने एमपी के शाजापुर से नारायण साई केस से जुड़े एक आरोपी को हिरासत में ले लिया है। जानकारी के मुताबिक आरोपी ने नारायण साई केस के फरियादी पर 2014 में जानलेवा हमला किया था। इस मामले में आरोपी पर गुजरात में भी कई केस दर्ज हैं, जिसकी कई सालों से गुजरात एटीएस को तलाश थी। जानकारी के अनुसार आरोपी आसाराम बापू के आश्रम पर काम करता था। हमला करने का प्रकरण 2014 में गुजरात के थाने में दर्ज हुआ था और इसी मामले में एटीएस टीम उसकी तलाश कर रही थी। वहीं बता दें कि आरोपी मूल रूप से भोपाल का निवासी बताया जा रहा है। वहीं मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले के सलसलाई नगर में बने पेट्रोल पंप पर अज्ञात बदमाश हार्वेस्टर से डीजल चोरी कर रहे थे। इस दौरान हार्वेस्टर कर्मचारी की नींद खुल गई और उसने शोर मचा दिया। कार से डीजल चुराने आए बदमाशों ने एयर गन से कर्मचारी पर फायर कर दिया, जिससे कर्मचारी के पेट पर चोट आई है। ये पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। मामले की जानकारी पुलिस को दी गई। पुलिस ने पेट्रोल पंप पर लगे सीसीटीवी कैमरों के फुटेज खंगाले। सीसीटीवी के आधार पर पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।